Hello guys, welcome back to Mister Smart Technical. अगर आप freecharge pay later activate करने की सोच रहे हो तो आप सही वीडियो पे आए हो। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप freecharge pay later कैसे एक्टिवेट कर सकते हो। स्टेप वाइज स्टेप में आपको इजी प्रोसेस में बताने वाला हूं। अगर आप freecharge pay later को apply करते हो तो आपको सौ रुपये का cashback मिलता है, साथ ही में तीन महीने का अमेजोन का प्राइम सब्सक्रिप्शन आपको फ्री में मिल जाता है। तो अगर आपको भी freecharge pay later apply करना है, वीडियो को एंड तक देखना, कहीं पे स्किप मत करना। साथ ही में इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना ताकि आने वाले videos के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, कंप्लीट प्रोसेस यहाँ पे जान लेते हैं। सो गाइज, सबसे पहले मैं आपको freecharge pay later के बेनिफिट्स के बारे में बता देता हूं, बाद में इसके charges के बारे में बता दूंगा ताकि आप डिसाइड कर पाओ कि आपको FreeCharge का पे लेटर लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले बेनिफिट ये है कि आपको यहाँ पे सौ रुपये का cashback मिल जाएगा। जैसे आप FreeCharge का पे लेटर apply करोगे तो सौ रुपये का आपको cashback मिल जाएगा। एंड आपको बता दूं, अगर आप freecharge pay later apply कर रहे हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से आप रिडायरेक्ट हो गए तो आपको तीन महीने का अमेजोन का प्राइम मेंबरशिप भी फ्री में मिल जाएगा। तो उस बेनिफिट का लाभ जरूर से उठाना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दो बेनिफिट आपने देख लिए। तीसरा बेनिफिट है कि आपको तीस दिन के लिए बिना किसी इंटरेस्ट, बिना किसी चार्ज के आपको लिमिट मिल जाता है, जिसमें आप रिचार्ज कर सकते हो, बिल पेमेंट कर सकते हो। बहुत सारे ऑप्शन है FreeCharge पे यूज करने के लिए, वहां पे आप यूज कर सकते हो। तीस दिन के बाद आराम से रीपेमेंट कर सकते हो, किसी तरह का कोई चार्ज नहीं लगता। अब बात आती है charges की, तो जिस तरह Paytm postpaid को आप यूज़ करते हो वहाँ पे charges लगते हैं, उस प्रकार यहाँ पे किसी तरह का चार्ज नहीं लगता। हो सकता है आप पहले यूज़ कर रहे हो उसमें चार्ज लगता होगा, क्योंकि पहले freecharge pay later पे चार्ज लगता था एंड हो सकता है आने वाले टाइम पे भी लगे। बट फिलहाल जब मैं प्रोसेस बता रहा हूँ उस टाइम पे आप देख सकते हो यहाँ पे लिख रखा है, is there any processing fees? No, currently we do not charge a processing fees on the freecharge pay later product. तो अगर आप freecharge pay later लेते हो किसी तरह का आपको चार्ज नहीं देना पड़ता है। एंड अगर आप यूज करके रीपेमेंट नहीं करते हो, अमाउंट को ड्यू कर देते हो, तब आपको charges देने पड़ते हैं। अगर आप टाइम से यूज करके पेमेंट करते हो तो किसी तरह का चार्ज नहीं देना पड़ता है। अगर आपको जानना है कि हम ड्यू करते हैं तो कितना चार्ज हमें देना होगा, तो आप इस वाले पेज पे आके यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। freecharge pay later पे क्लिक करोगे, नीचे यहाँ पे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन पे आके यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो अगर आप भी freecharge pay later apply करना चाहो, क्योंकि यहाँ पे मोबाइल रिचार्ज कर सकते हो, मोबाइल पोस्टपेड कर सकते हो, डीटीएच का रिचार्ज कर सकते हो और हर घर में गैस यहाँ पे यूज होता है तो आप गैस का बिल पेमेंट कर सकते हो। बहुत सारे यहाँ पे यूज करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट यहाँ पे भी आप यूज कर सकते हो, किसी प्रकार का चार्ज नहीं लगता।
एक महीने बाद आराम से रीपेमेंट कर सकते हो। तो अगर आपको भी एक्टिवेट करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहाँ पे एक लिंक मिलेगा। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप FreeCharge में रिडायरेक्ट हो जाओगे और यहाँ पे आने के बाद आपको क्लिक करना है फाइनेंशियल सर्विस पे। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा पे लेटर का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तीन महीने का आपको अमेजोन का प्राइम सब्सक्रिप्शन भी मिल जाएगा जैसे आप फर्स्ट ट्रांजेक्शन करोगे। एंड आपको पता हो तो अमेजोन का एक साल का प्राइम मेंबरशिप अगर आप लेते हो तो आपको चौदह सौ निन्यानवे रुपये मतलब पंद्रह सौ रुपये आपको देने पड़ते हैं। वहीं पे आप देख सकते हो तीन महीने के अमेजोन प्राइम मेंबरशिप आपको यहाँ पे फ्री में मिल जाता है, साथ ही में सौ रुपये का cashback भी मिलता है। तो आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज इस प्रकार का ओपन होगा। अगर आपने FreeCharge में पहले केवाईसी कर रखा है तो आपका पेन नंबर यहाँ पे ऑटो फिलअप दिखा देगा। अगर पहले केवाईसी नहीं की है तो आपको यहाँ पे पेन नंबर इंटर करने को बोलेगा, तो पेन नंबर आपको इंटर कर देना है। उसके बाद अपना ईमेल आईडी इंटर कर देना है, उसके बाद मदर्स नेम इंटर कर देना है, उसके बाद यहाँ पे फादर्स नेम एंड स्पाउस नेम यहाँ पे किसी को एक को टिक करके फादर्स को टिक करके यहाँ पे फादर्स का नेम लिख देना है। मैरिड स्टेटस आपको क्या है, अनमेरिड हो मैरिड हो, वो यहाँ पे इंटर कर देना है, सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद रिलीजन क्या है, कास्ट क्या है, वो यहाँ पे सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे नेक्स्ट यहाँ पे पेज आएगा जिसमें प्रोफेशनल डिटेल डालनी है कि आप क्या बिजनेस करते हो या फिर कहीं पे जॉब करते हो, तो यहाँ पे वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप सैलरी सैलरीड पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉयड हो वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपकी मंथली इनकम कितनी है वो यहाँ पे आपको इंटर कर देनी है। उसके बाद नीचे आपको दो बॉक्स मिलेंगे, I am an Indian citizen and नीचे एक और बॉक्स मिलेगा, दोनों को टिक मार्क कर देना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करोगे नेक्स्ट पेज आएगा केवाईसी इन्फॉर्मेशन। यहाँ पे एक्सिस बैंक की तरफ से आपका यहाँ पे केवाईसी किया जाता है जिसमें आपको अपना आधार नंबर डालना है। जैसे आधार नंबर डाल के एंड इस बॉक्स को टिक मार्क करोगे एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। आप चाहो तो वर्चुअल आईडी भी डाल सकते हो, अदरवाइज आधार कार्ड डाल के भी आगे प्रोसीड कर सकते हो। तो कंटिन्यू पे यहाँ पे क्लिक करते हैं। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज में यहाँ पे हमारे आधार नंबर में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी हमें फिल करना है, वैलिडेट पे क्लिक करना है। जैसे वैलिडेट पे क्लिक करेंगे हमारे आधार कार्ड की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगी। जैसे आपका नाम क्या है, आधार कार्ड नंबर क्या है, मोबाइल नंबर एंड यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ वगैरह सारा कुछ यहाँ पे दिखा देगा। फिर यहाँ पे है एड्रेस कंफर्मेशन। तो अगर आप अपने आधार कार्ड वाले एड्रेस पे ही रहते हो तो आपको यस कर देना है, किसी अदर एड्रेस पे रहते हो तो नो क्लिक करके नो पे टिक करके एंड उस एड्रेस को फिल कर देना है एंड यहाँ पे इस बॉक्स को टिक करके प्रोसीड कर देना है। तो मैं आधार कार्ड वाले इस, इस एड्रेस पे रहता हूँ तो यस एंड यहाँ पे इस पर टिक करके प्रोसीड करते हैं। जैसे आप प्रोसीड करोगे नेक्स्ट यहाँ पे पेज है जिसमें आपका जो केवाईसी वेरिफिकेशन है वो यहाँ पे प्रोग्रेस में चला जाएगा, तो थोड़ा सा हमें यहाँ पे वेट करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो congratulation you are eligible for freecharge pay later and यहाँ पे पे लेटर मंथली बैलेंस देख सकते हो पाँच हज़ार रुपये का यहाँ पे लिमिट दिखा रखा है। एंड अगर आप कोई सामान ईएमआई पे मंगाते हो तो अधिकतम तीस हज़ार रुपये तक आप ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हो, मैक्सिमम बारह महीने तक यहाँ पे आप ईएमआई में कन्वर्ट कर पाओगे। तो please activate your pay later now. तो अगर आपको अपने पे लेटर को एक्टिवेट करना है नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, जैसे नीचे स्क्रॉल करोगे यहाँ पे दिखा रखा है कुछ टर्म एंड कंडीशन आपको यहाँ पे दिखा रखे है, जिसे आप स्क्रॉल करके एंड उस बॉक्स को टिक मार्क करके एक्टिवेट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप एक्टिवेट पे क्लिक करोगे यहाँ पे दिखा देगा your freecharge pay later limit balance is activated with, यहाँ पे जितनी भी लिमिट आपको मिली है वो यहाँ पे दिखा देगा। अब जैसे आप freecharge pay later को एक्टिवेट करते हो तो आपको सौ रुपये का cashback आपके FreeCharge के वॉलेट में मिल जाएगा। अगर आपको cashback नहीं मिलता है तो freecharge pay later से आप दस बीस रुपये यूज़ कर लेना, तब आपको cashback मिल जाएगा। साथ ही में अमेजोन का तीन महीने का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा, जिसका आपको sms भी मिलेगा, साथ ही में ईमेल भी मिल जाएगा। तो जितना भी आप यूज़ करोगे हर महीने की पाँच तारीख को उसका बिलिंग ड्यू डेट होगा, तो पाँच तारीख से पहले आपको पेमेंट करना होगा। नीचे आप convenience fees and interest rate देख रहे हो, तो आप ये सोच ये मत सोचना कि हमें भी यहाँ पे ये convenience fees and interest rate देना होगा, क्योंकि मेरे पास ये स्क्रीनशॉट पहले के पड़े थे, तो प्रोसेस सेम ही है। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ ये वीडियो शेयर किया जाए कि आप Freecharge pay later कैसे अप्लाई कर सकते हो। एंड फिलहाल के टाइम पर ना किसी तरह का कन्वीनियंस फीस लगता है, ना किसी तरह का इंटरेस्ट रेट लगता है, जिसका मैंने आपको पहले भी बता दिया था। एंड साइड में भी आप स्क्रीनशॉट देख सकते हो। तो अगर आपको FreeCharge का पे लेटर एक्टिवेट करना है, अप्लाई करना है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। सो गाइज, मैंने आपको कंप्लीट स्टेप वाइज स्टेप बता दिया कि आप Freecharge pay later के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको जानना है कि Freecharge pay later को कैसे यूज करना है, कैसे रीपेमेंट करना है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप चेकआउट कर सकते हो। साथ ही में Amazon pay later, Flipkart pay later, साथ ही में Paytm postpaid को कैसे अप्लाई करना है, एक्टिवेट करना है, साथ ही में इनका लिमिट कैसे इंक्रीज करना है, ऑलरेडी चैनल पे वीडियो बना रखे हैं, साइड में थंबनेल भी आपको दिख रहे होंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप वीडियो चेकआउट कर सकते हो। आज के इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर से लाइक करना, कुछ पूछना हो तो कमेंट कर सकते हो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना, ताकि आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।